हलो एवरिवन, बैट जाए टीवी ट्रेन में और हम आपको ले चलते हैं बिग बॉस 15 के स्टेशन की और जहां हमने आपको समय समय पर यह बताया है कि कौन से नई चेहरे मेकर्स एप्रोच कर रहे हैं इन हाउस आने के लिए महीं आपने आपको यह भी बताया है कि कलर्स चैनल पर आने से पहले इस बार बिग बॉस ओटीटी वूट सलहक पर आने वाला है जो 6 हफते तक चलने वाला है ऐसे में दिव्या अगरवाल कंफर्म कंटेस्टेंट बन चुकी है जो बिग बॉस ओटीटी में दिखाए देने वाली है अब बिग बॉस हाउस के लिए किसे अप्रोच किया गया है? कौन है ऐसा टीव इंडूस ट्री का फेमस अक्टर? चलिए हम आपको टीवी ट्रेन में बताते हैं लेकिन अगर उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, बिबल अकंद बना मत भूलए ताकि हमारे चैनल की नोटिफेकेशन सबसे पहले आपको मिले चोटी सरदार्नी फेम सरब जित सिंग गिल को एप्रोच किया गया है बिग बॉस हाउस के अंदर आने के लिए अवनेश रेकी ने इस बात को हाँ बुला है कि उन्हें एप्रोच किया गया है बिग बॉस हाउस के लिए और उन्होंने अपने इंट्रों में ये भी कहा है कि जल्द ही ये शो पूरे होना पूरा होने वाला है चोटी सरदानी एक ही विंग वीक की शूटिंग बाकी है अगर सब कुछ सही होगा अगर सब कुछ समय पर खतम हो जाता है उनकी शूटिंग कंपलीट हो जाती है तो वो शायद बिग बॉस हाउस के लिए हा कह दे अवनीश रिकी ने अपना करियर इंडियन टेलिविजन में मदुबाला सीरियल से किया था इसके बाद उन्होंने एक इश्क एक जनून तु सूरज में सांज ऐसे बड़े नाम की सीरियल भी किये हैं। अब देखना ये होगा कि कॉंट्रवर्शल शो बिग बॉस 15 में अगर वो आते हैं तो वो किस तरह से अपने आपको दर्शकों के सामने रखते हैं। आप कितने एक्साइटिट हैं। अब इनेश को देखने के लिए कमेंट जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही एक्सक्लोजिक खबरों के लिए जुड़े रही है टीवी ट्रेन के साथ।